तो अब हम पढ़ने वाले sorting. Sorting का मतलब क्या होता है ये हम सबको पता है कि नंबर ऑफ एलिमेंट्स हमारे पास जो भी हैं उन सबको किसी एक ऑर्डर में अरेंज करना, या तो असेंडिंग हो गया या फिर डिसेंडिंग हो गया। तो यहाँ पर हमारे पास Python में भी वही चीज़ है कि हमारे पास sorting है और sorting करने के बहुत सारे तरीके होते हैं, लेकिन हमारे ट्वेल्थ के सिलेबस में भी दो तरह की sorting है, Bubble Sort और इंसर्शन सॉर्ट। तो हम सबसे पहले यहाँ पर Bubble Sort देखने वाले हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पर कुछ इलस्ट्रेशन तुम्हारे लिए बनाकर रखा हुआ है। सबसे पहले देखते हैं कि यहाँ पर कौन-कौन सी चीज़ें हैं। यहाँ पर तुम्हें जो चीज़ें दिख रही हैं वो इंडेक्सेस है और ये रही हमारी लिस्ट। लिस्ट के एलिमेंट्स ये रहे हैं। Eight thirty nine zero index पे है, six fifty eight first index पे है, five thirty nine second index पे है। इस तरह से तुम यहाँ पर इस लिस्ट को देख सकते हो। और यहाँ पर ऑब्वियस सी बात है कि हम दो लूप का यूज़ करने वाले हैं और साइज़ को मैं एन मानकर चलूँगा, ठीक है। और आउटर, यहाँ पर आउटर लूप जो है वो हम आई के थ्रू इटरेट करेंगे और इन इनर वाली जो लूप है उसे हम जे के थ्रू इटरेट करेंगे, ठीक है। और ये रहा लिस्ट और आई, यहाँ पर मैं आई की वैल्यूज लिखूंगा और जे यहाँ पर, ठीक है, तुम सबको पता ही है। तो देखो Bubble Sort में काम किस तरह से होता है। Bubble Sort में हम दो दो वैल्यूज़ को कंपेयर करते हैं और ऐसे करते करते हमारे पास जब पहली इटरेशन कंप्लीट होती है तब हमारे पास जो लार्जेस्ट वैल्यू है वो लार्ज वाले, जो लार्जेस्ट इंडेक्स है वहाँ पर पहुँच जाती है। सेकेंड इटरेशन पे जो सेकेंड लार्जेस्ट वैल्यू होगी वो सेकेंड लार्जेस्ट इंडेक्स पे पहुँच जाएगी, ठीक है। इस तरह से काम होने वाला है यहाँ पर। तो मैं तुम्हें दिखा देता हूँ किस तरह से हम करने वाले हैं। सबसे पहले मान लेते हैं जब हमारा जो आई की वैल्यू है वो ज़ीरो है, ठीक है, बाहर वाली लूप आई की वैल्यू ज़ीरो, इस केस में जे की वैल्यू में यहाँ पर हम स्वैपिंग करने वाले हैं। तो देखो 839 और 658 में से शुरू में किसे रहना चाहिए, 658 को रहना चाहिए क्योंकि सिक्स, 658 जो है वो छोटा है। तो यहाँ पर हम चीज़ों को स्वैप कर देंगे, यहाँ 889 यहाँ पर और 658 यहाँ पर। यहाँ पर अभी हमने इन दोनों में चेक किया 0 और 1 में, अब हम चेक करेंगे 1 और 2 में। तो 1 और 2 में कौन सी वैल्यू बड़ी है, ऑब्वियसली ये वाली बड़ी है, इस चीज़ को हम यहाँ कर देंगे। यहाँ पर अभी हम स्वैपिंग करेंगे, 539 यहाँ पर चली जाएगी और 839 यहाँ पर चली जाएगी। अब इन दोनों में भी देख लो, तो इनमें भी तुम देख सकते हो कि 753 जो है वो छोटी वैल्यू है, तो ये पीछे जाएगी और ये आगे जाएगी। अभी हमारा पहला ही इटरेशन चल रहा है, यहाँ पर अभी तुम देख सकते हो आई की वैल्यू 0 है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर इन दोनों में देख सकते हैं, तो यहाँ पर भी 77 जो है वो आगे जाएगा, 77 को मैं आगे लेकर आ गया और 839 को मैं पीछे लेकर आ गया। इनमें भी फिर इन दोनों में चेकिंग होगी, ये भी आगे जाएगा, उसके बाद इन दोनों में भी, तो ये भी आगे जाएगा।
और ऐसे करते करते तुमने यहाँ पर देखा कि मैं सबसे लास्ट वाले इंडेक्स तक पहुँच गया। और लास्ट वाले इंडेक्स आते आते मैंने तुम्हें क्या बताया था कि पहले इटरेशन जब कंप्लीट होगी, पहली इटरेशन जब कंप्लीट होगी, उस टाइम पर हमारे पास क्या होगा, जो लार्जेस्ट वैल्यू है वो सबसे आगे रखी हुई होगी। तो क्या ये हो चुका है? हाँ, ये हो चुका है। तो यहाँ पर मैंने इस डब्बे का जो कलर है वो चेंज कर दिया। अब यहाँ पर जब दूसरी इटरेशन चलेगी तो एक काम करते हैं, यहाँ पर दूसरी इटरेशन चलाते हैं। इस केस में क्या होगा, इस केस में हमारे पास फिर से वो चीज़ें चलेंगी। यहाँ पर इन दोनों में पहले चेकिंग होगी तो ये वापस से यहाँ पर चेंज होगी वैल्यूज़, और इन दोनों में तो सही है, फिर इन दोनों में वैल्यूज़ जो है वो चेंज होंगी। अब ऐसे करते करते हम लास्ट वाले डब्बे को नहीं छुएंगे, क्योंकि हमें पता है कि लास्ट वाले वैल्यू में, लास्ट वाला जो डब्बा है उसमें ऑलरेडी जो लार्जेस्ट वैल्यू है वो पहुंच चुकी है। अब जो सेकंड लार्जेस्ट वैल्यू है वो हमारे इस वाले डब्बे पे, सेकंड लार्जेस्ट डब्बे पे पहुंच चुकी है, ठीक है। तो ये काम है Bubble Sort का। ऐसे करते करते मैं बाकी चीज़ें भी प्रोसेस जो है वो कंप्लीट कर लेता हूँ। तो इस तरह से तुम्हें दिख रहा होगा कि सारे जो वैल्यूज़ है वो अरेंज हो चुके हैं असेंडिंग ऑर्डर में। यहाँ पर ऐसे आते आते मेरे पास यहाँ तक की सारी वैल्यूज़ ऐसे अरेंज हो चुकी है, तो ऑब्वियस सी बात है कि ये सबसे छोटी वैल्यू होगी, ठीक है, क्योंकि जो, जो भी बड़ी वैल्यूज़ थी वो आगे शिफ्ट होती जा रही हैं। तो इस तरह से हमने इसे अरेंज कर लिया। तो अभी हम देख लेते हैं कि यहाँ पर वेरिएबल्स जो है वो किस तरह से चेंज हो रहे हैं। अगर हम साइज़ की बात करें, हम सबको पता है यहाँ पर टोटल कितनी साइज़ है हमारे, अ, हमारी जो लिस्ट है उसकी कितनी साइज़ है टोटल, टोटल आठ एलिमेंट्स यानी आठ साइज़ है उसकी, और उसको हम किस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे, एन से, ठीक है। हमारे पास यहाँ पर साइज़ आ गई। अब है हमारे पास दो चीज़ें, एक तो आउटर वाली लूप और एक अंदर वाली लूप, ठीक है। अब ये ज़रा देख लेते हैं कि आउटर वाली लूप जो है वो कितने बार चल रही है।
आउटर वाली लूप की बात करें तो वो ज़ीरो से लेकर सिक्स तक चल रही है, ठीक है? यानी ज़ीरो टू और हम सिक्स को किस तरह से लिख सकते हैं? अगर यहाँ पर मैं एन माइनस वन लिखूँ तो क्या होगा? एन में क्या है हमारे पास? एन में एट आ जाएगा। और अगर मैं एन माइनस वन लिख रहा हूँ, ठीक है? अगर मैं एन माइनस वन लिख रहा हूँ, इसका मतलब तो मैं ये कह रहा हूँ कि ज़ीरो से लेकर सिक्स तक सॉरी सेवन तक चले, लेकिन मेरे पास यहाँ पर मैं कहाँ तक चला रहा हूँ? ज़ीरो से लेकर सिक्स तक चला रहा हूँ, ठीक है? लेकिन हम सबको पता है जो रेंज फ़ंक्शन होती है, ठीक है? जो रेंज फ़ंक्शन होती है वो ज़ीरो से लेकर अगर हम यहाँ पर लोअर लिमिट दे रहे हैं, ठीक है तो ज़ीरो से लेकर एन माइनस वन तक अगर हम अगर हम लिखें तो वो लास्ट वाली लिमिट जो है वो काउंट नहीं करती तो ये चलने वाला है एन माइनस टू तक, ठीक है। मतलब वही है कि ज़ीरो से लेकर सिक्स तक चलेगा, ठीक है। तो इसे मैं रेंज फ़ंक्शन के अंदर लिख देता हूँ, range zero comma n minus one, ठीक है, ये हो गया आउटर। तो अब हम बात कर लेते हैं इनर लूप के बारे में। तो इनर लूप कितने बार चलने वाली है? अब देखो, जब इनर लूप उसे हम किस तरह से हैंडल कर रहे हैं, यहाँ पर जे से हैंडल कर रहे हैं, ठीक है। तो इनर लूप जब ज़ीरो होगा उस वक्त इन दोनों में यहाँ पर चेकिंग होगी, उसके बाद फिर वन होगा, फिर टू, फिर थ्री, फोर, फाइव और ये सिक्स, ठीक है। तो यानी ये ज़ीरो से लेकर सिक्स तक चल रही है। एक बार फिर से दिखाता हूँ, जब ये ज़ीरो में होगी तो यहाँ पर इन दोनों में कंपैरिजन होगा, वन होगा तो फिर इन दोनों में कंपैरिजन होगा, टू इन दोनों में कंपैरिजन, थ्री इन दोनों में कंपैरिजन, फोर इन दोनों में कंपैरिजन, फाइव इन दोनों में कंपैरिजन, सिक्स इन दोनों में कंपैरिजन, ठीक है। इस तरह से हमारी जो लूप है वो कितने बार चल रही है, सिक्स टाइम्स। पहली बार में वो सिक्स टाइम्स चल रही है, आगे भी देखने वाले हैं उसे, फिर हम उसे इस तरह से यहाँ पर हम चेंज करेंगे, ठीक है। तो पहली बार ये एन माइनस वन हम यहाँ पर भी लिख सकते हैं, ठीक है। अगर हम यहाँ पर ज़ीरो से एन माइनस वन लिखेंगे तो इसका मतलब हम कह रहे हैं ज़ीरो से लेकर एन क्या है, एन में हमारे पास एट है, तो एट माइनस वन सेवन, तो ज़ीरो से लेकर सेवन, और हम सबको पता है कि यहाँ पर ये जो सेवन वाली वैल्यू है उसे काउंट नहीं करने वाला जो रेंज फंक्शन है, तो अब हम इसे कह रहे हैं कि ज़ीरो से लेकर सिक्स तक, ठीक है, ये था। और उसके बाद अगर हम सेकंड वाली इटरेशन पे जाएं तो यहाँ पर क्या होगा, जब आई की वैल्यू ज़ीरो होगी, सॉरी जब जे की वैल्यू ज़ीरो होगी तो इन दोनों में कंपैरिजन वन, इन दोनों में टू, इन दोनों में थ्री, इन दोनों में फोर, इन दोनों में, ठीक है। बस यहाँ तक ही हो रहा है, जब जे की वैल्यू फोर आ रही है तब तक कंपैरिजन कर रहे हैं हम। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम आई की वैल्यूज माइनस कर देंगे, ठीक है, क्योंकि तुम देख रहे हो कि यहाँ पर वन तब आ रहा है जब एक वैल्यू जो है वो सॉर्ट हो चुकी है, ठीक है, मतलब एक वैल्यू अपने घर तक पहुंच चुकी है।
फिर जब दो वैल्यू पहुँच जाइए, पहुँच जा रही है, उसके बाद हम सेकेंड इटरेशन चालू कर रहे हैं। जब तीन वैल्यूज पहुँच चुकी है उसके बाद हम थर्ड इटरेशन चालू कर रहे हैं। तो यहाँ पर हमें ज़्यादा हर बार चेकिंग नहीं करवानी होगी, हर बार तो हमें कंपैरिजन नहीं करना होगा, क्योंकि अगर यहाँ पर हम आए तो ये वैल्यू ऑलरेडी सॉर्ट हो चुकी है, तो यहाँ पर अब बाकी जितनी वैल्यूज़ हैं हम उनके लिए करवाएंगे। फिर अगर सेकंड टर्न पे आए तो यहाँ पर इतनी वैल्यूज़ हो चुकी है, ठीक है, उसके बाद अब बाकी जितनी वैल्यूज़ बची है उनके लिए करवाएंगे। तो यहाँ पर उतनी वैल्यूज़ जो है, यहाँ पर अगर टू है, आई की जो वैल्यू है वो माइनस होती जा रही है यहाँ पर तुम अगर देखो तो, इसलिए हम यहाँ पर n minus i minus one कह सकते हैं, या फिर n minus one minus i, कुछ भी करो, वैल्यू तो एक ही आने वाली है। अब अगर तुम देखो तो हमारे पास जो कुछ भी है वो सब सही से चलेगा, ठीक है। तो अभी हम Bubble Sort का Program जो है वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर जो भी वेरिएबल्स का मैंने लिखा था वो मैंने यहाँ पर नोट डाउन कर लिया है, और उसके बाद हमारे पास ये जो लिस्ट है वो है, और ये हमें सिंपली अभी का जो लिस्ट है उसे प्रिंट करके दे रहा है। अगर मैं इसको रन करके दिखाऊं तो अभी लिस्ट बिफोर स्वैपिंग है, ठीक है, या फिर कह सकते हैं लिस्ट बिफोर sorting, मुझे यहाँ पर sorting लिखना चाहिए था, ठीक है। लिस्ट बिफोर sorting ये रही। अभी मुझे यहाँ पर sorting का काम जो है वो करना है, तो उसके लिए यहाँ पर हमें Program बनाना होगा। सबसे पहले काम करते हैं, साइज़ को ले लेते हैं। साइज़ हमने एन के थ्रू लिया था, एन में हम ले लेते हैं len of L one. L one जो है वो हमारा लिस्ट है, उसे हमने यहाँ पर रख लिया। इसके बाद हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, बाहर का जो लूप है उसको चलाने वाले हैं फॉर आई इन रेंज, और रेंज के अंदर हम यहाँ पर क्या लिखने वाले हैं, रेंज के अंदर हम यहाँ पर आउटर लूप चला रहे हैं, तो ये जीरो से लेकर एन माइनस वन तक चलेगा, तो हम यहाँ पर सिंपली एन माइनस वन लिख सकते हैं। यहाँ पर हमारा काम हो जाएगा। इसके बाद अंदर वाली लूप जो है वो चलेगी फॉर जे इन रेंज, और ये जो अंदर वाली लूप है उसके लिए हम यहाँ पर क्या लिखने वाले हैं, n minus i minus one, ठीक है। अब इसके अंदर हम यहाँ पर स्वैपिंग का काम करने वाले हैं, कब, जब शुरू वाली वैल्यू बड़ी होगी तब। तो उसे हम इस तरह से लिख सकते हैं, if L one of J is greater than L one of J plus one, ठीक है। उस केस में क्या करो, चीज़ों को स्वैप कर दो। एल वन का जो जे है, फिर एल वन का जो जे प्लस वन है, comma sorry equals to L one का J plus one comma L one का जे, ठीक है। यहाँ पर हमने इतनी सारी चीज़ें कर ली। अब हम यहाँ पर प्रिंट करवा देते हैं लिस्ट आफ्टर sorting.
L one. अगर मैं यहाँ पर इस चीज़ को अभी रन करके दिखाऊँ तुम्हें तो यहाँ पर तुम्हें दिख रहा होगा, यहाँ पर लिस्ट बिफोर सॉर्टिंग ये रही और लिस्ट आफ्टर सॉर्टिंग ये रही। यहाँ पर तुम्हें दिख रहा होगा कि सारी की सारी चीज़ें अब असेंडिंग ऑर्डर में आ चुकी है। एक बार फिर से मैं एक समरी दे देता हूँ इस चीज़ की। तो देखो, सबसे पहले यहाँ पर मैंने साइज़ को एन रखा हुआ है और इलस्ट्रेशन के थ्रू हम समझ चुके थे कि आउटर लूप जो है वो ज़ीरो से लेकर एन माइनस वन टाइम्स चलेगी, इनर लूप जो है वो ज़ीरो से लेकर n minus i minus one के टाइम्स चलेगी और उसके बाद ये रही हमारी लिस्ट। फिर हम प्रिंट करवा रहे हैं लिस्ट बिफोर सॉर्टिंग ताकि हमें पता चले, कंपेयर कर पाए हम चीज़ों को। उसके बाद हमने यहाँ पर एन में जो है साइज़ रखवा लिया है। उसके बाद बाहर की लूप कितने बार चल रही है, एन माइनस वन, ठीक है। अब जो अंदर की लूप है वो भी चल रही है n minus i minus one times. और उसके बाद हमने ये कंडीशन लगाया है कि अगर शुरू की वैल्यू जो है वो ज़्यादा बड़ी रही आगे वाली वैल्यू से तो दोनों को इंटरचेंज कर दो, यही तो हम करते थे। तो यहाँ पर वही इस तरह से हम यहाँ पर स्वैपिंग कर दे रहे हैं। एल वन के जे प्लस वन में जो भी वैल्यू होगी वो एल वन के जे में चली जाएगी और एल वन के जे में जो भी वैल्यू होगी वो एल वन के जे प्लस वन में चली जाएगी। तो इस तरह से यहाँ पर स्वैपिंग हो पा रही है और यहाँ पर हमने लिस्ट को सॉर्टिंग के बाद प्रिंट करवा दिया है। तो अगर किसी को स्वैपिंग में दिक्कत है तो मैं यहाँ पर तुम्हें तीन तरीके दिखाता हूँ जिससे हम स्वैपिंग कर सकते हैं। सबसे पहला जो कि मैंने अभी Bubble Sort में भी यूज़ किया हुआ है, a comma b is equals to b comma a, ये कर दिया मैंने। इससे क्या हुआ कि बी की जो वैल्यू थी वो ए में चली गई और ए की जो वैल्यू थी वो बी में चली गई। बस सिंपल है। अगर मैं इसको रन करूँ तो तुम्हें दिख रहा होगा टेन कॉमा ट्वेंटी पहले प्रिंट हो रहा है और उसके बाद फिर ट्वेंटी कॉमा टेन प्रिंट हो रहा है। इसके अलावा कौन सी आ, कौन सा और तरीका है हमारे पास? इसके अलावा है हमारे पास यूज़ ऑफ थर्ड वेरिएबल। तो एक काम करते हैं, हम एक वेरिएबल ले लेते हैं सी और सी में पहले ए की वैल्यू डाल देते हैं, ठीक है। और इसके बाद ए जो है वो ए में अब हम कुछ भी डाल सकते हैं क्योंकि मैंने सी को ए को याद रखने के लिए मैंने उसको सी में डाल दिया है। ए में हम अब कुछ भी डाल सकते हैं तो ए में मैंने बी को डाल दिया, यही तो करना था। अब हमारे पास एक बी है, ठीक है। तो बी में हमें ए की वैल्यू डालनी थी और ए में तो अभी हमने बी को डाला हुआ है, लेकिन ए की वैल्यू हमने सी में डाल दी थी तो हम बी में सी को डाल सकते हैं। इस तरह से हमने यहाँ पर स्वैपिंग का काम फिर से कर लिया। फिर से तुम्हें दिख रहा होगा स्वैपिंग हो चुकी है। और जो तीसरा तरीका था वो ये था कि हम यहाँ पर यूज़ करें एडिशन और सब्ट्रैक्शन का। ये कैसे होगा? ये इस तरह से होगा। पहले हम ए में दोनों का सम रखवा लेते हैं, ठीक है, ए प्लस बी, सिंपल। अब इसके बाद बी में हम क्या करते हैं, बी में हम ए माइनस बी करवा लेते हैं। तो इससे क्या होगा, हमें पता है कि ए में टोटल वैल्यू आ चुकी है। टोटल में से अगर मैं बी की वैल्यू माइनस करूंगा तो मेरे पास ए की वैल्यू आ जाएगी जो प्रीवियस वैल्यू थी। तो इस तरह से यहाँ पर मेरे पास बी में ए स्टोर हो जाएगा। और अगर मेरे को अभी ए में जो है वो प्रीवियस बी वाली वैल्यू स्टोर करनी थी तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, उसके लिए यहाँ पर मैं is equals to A minus B फिर से लिख दूंगा। इससे क्या होगा, इससे अभी मेरे पास ए में बी में ए की वैल्यू आ गई थी, ठीक है ना, और टोटल वैल्यू में से अगर मैं ए की वैल्यू माइनस करूंगा तो मेरे पास बी की, बी की वैल्यू आ जाएगी जो कि ए में स्टोर हो जा रही है। तो इस तरह से अगर यहाँ पर मैं स्वैपिंग करूँ और रन करूँ तो अब तुम्हें दिख रहा होगा कि यहाँ पर भी ये स्वैपिंग हो पा रही है। तो इस तरह से तुम स्वैपिंग कर सकते हो और ये था कॉन्सेप्ट Bubble Sort का।